मेरा नाम डॉक्टर आसिफ खोखर है। मैं विट्रियोरेटिनल सर्जन हूँ, फेको सर्जन हूँ, लेज़र टेक्नोलॉजी से बहुत बहुत शगफ़ है और ऑकुलोप्लास्टिक सर्जरी करता हूँ। लेज़र टेक्नोलॉजी है उसमें अल्हम्दुलिल्लाह सारे लेसिक भी और एपीलेसिक भी सर्जरी करता हूँ। और जो फेको सर्जरी है जो उसमें जो लेटेस्ट है मल्टीफोकल लेंसेज और टॉरिक लेंसेज सारे अल्हम्दुलिल्लाह बेशुमार लोगों को इम्प्लांट किए हैं। तो लेज़र सर्जरी है वो मैंने 98 से स्टार्ट की थी, अल्हम्दुलिल्लाह उससे उससे कर रहे हैं। और उसके अलावा ऑकुलोप्लास्टी है, जैसे बच्चों को भेंगापन हो जाता है या इस तरह कॉस्मेटिक सर्जरी है वो भी करते हैं। ट्रांसप्लांटेशन जो है कॉर्निया की अल्हम्दुलिल्लाह किए हैं, बड़े अच्छे कामयाब हैं। हम श्रीलंका से मंगवा के उसको लोगों को कॉर्निया चेंज करते हैं। इसके अलावा तकरीबन सारी जो ऑफ्थल्मोलॉजी कॉम्प्रिहेंसिव ऑफ्थल्मोलॉजी है उसमें विट्रियोरेटिना के अलावा वो भी सारी करते हैं। जो पहला ऑपरेशन किया था अल्हम्दुलिल्लाह 1990 में किया था, फैसलाबाद सिविल हॉस्पिटल में। उसके बाद थ्रू आउट मेरा जो पूरा कैरियर जो है यहाँ भी सऊदीया में भी, और जो मेरी एजुकेशन है यहाँ पाकिस्तान की या अमेरिकन एकेडमी की, वो सारी ऑफ्थल्मोलॉजी में है, आई के शोबे में ही। तो नब्बे से आप अंदाज़ा लगा लें तीसवां साल है साल है अल्हम्दुलिल्लाह जब से हम सर्जरी कर रहे हैं, थर्टी ईयर्स। मुतल्लिक जो है बहुत ज़्यादा परेशान कुन सूरत हाल है। हम कई दफ़ा ये फ्री कैंप करते हैं, प्रिवेंशन ऑफ ब्लाइंडनेस एक ट्रस्ट है हमारा पी ओ बी, उसके तहत तो बेशुमार देखते हैं कि ऐसे ऐसे गरीब लोग हैं और आज के ज़माने में भी दोनों दोनों आँखों से वो नबीना है, हालांकि उनकी बीमारी काबिल इलाज है। इतना दुख होता है। फिर बेशुमार बच्चे आते हैं जिनके नबीनापन है और वो अगर वक्त पे चेक हुआ था तो वो काबिल इलाज थे। ख़ासतौर पर जो पाकिस्तान की ब्लाइंड क्रिकेट एसोसिएशन है वो आपको पता है वो वर्ल्ड कप भी जीत चुकी है। तो उनका पिछले कोई कम कम कोई चौदह पंद्रह साल से जितनी भी प्लेयर्स हैं उनकी वैल्यूएशन मैं करता हूँ तो पूरे पाकिस्तान से। तो उस लिहाज से मुझे बेशुमार नबीनों को देखने का मौका मिलता है। तो बड़ा दुख होता है कि उनमें बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिनको अगर वक्त पे चेक हो जाता, वक्त पे ट्रीट हो जाता, डायग्नोज हो जाता तो नबीना नहीं होते। तो ये बड़ी परेशानी की सूरत हाल है। इसी तरीके से हमारे यहाँ एक बहुत बड़ी जो आँखों के हवाले से एक अजीब सूरत हाल है कि लोग मेयारी इलाज की तरफ जाने को तैयार नहीं होते। अच्छे भले जो अफोर्डिंग लोग हैं वो भी सस्ते के चक्कर में और फ्री के चक्कर में आंखें बर्बाद करवा लेते हैं।
ये है ही नहीं हमारे यहाँ सेंस कि कोई इस इलाज को अच्छे मयारी तरीके से करवाया जाए। तो ये मैं समझता हूँ एक वबा है, लोगों के अंदर इसका एहसास पैदा करने की ज़रूरत है कि जहाँ आप कपड़े अच्छे खरीदते हैं, जूता अच्छा खरीदते हैं, और इलाज के लिए भी कोई अच्छा सोचें। तो उसके लिए वो मुफ़्त के चक्कर में पड़ते हैं। उसके नतीजे में हैरानगी होती है, इतने गलत नंबर हैं इनको के, इतने अजीब अजीब ऑपरेशन कैंपों में जो मसाइल होते हैं दूसरे। तो मैं सोचता हूँ इस वक्त हेल्थ एजुकेशन जो है बज़ात खुद एक बहुत बड़ी ज़रूरत है। बहुत सारे लोग जो हैं उनको ये बताने की ज़रूरत है कि आप मुनासिब इलाज करवाएँ, बजाय इसके कि बाद में उसकी उसी ख़राब हुए ऑपरेशन के ऊपर लाखों रुपए खर्च कर दें। उसमें स्कूल हेल्थ में जब देते देखते हैं तो बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनका ऐनक की ज़रूरत है, उनको किसी ने चेक ही नहीं कराया, पता ही नहीं चला। वो तब आए हैं जब एक आँख ने काम करना छोड़ दिया और उसके बाद उसको ऑपरेशन करने की ज़रूरत पड़ गई है। तो इस लिहाज से वालदेन को इसके बारे में बताने की ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा अवेयरनेस पैदा करने की ज़रूरत है कि बच्चों का बर वक्त मुआयना कराएँ और जिन बीमारियों का की हिफाजत बचाव मुमकिन है उसको बचा बचाएँ, बजाय इसके फिर बीमारी हो जाए उसका इलाज करवाते फिर आपको पूरा आराम भी ना आए। कि ये अब देखें ना, कम से कम सौ डेढ़ सौ साल तो हमारे इस यूरोपियन कल्चर में भी आ गया हुआ है स्पेशलाइजेशन का, अब सुपर स्पेशलिटी शुरू हो गई है। लेकिन अगर हम मुसलमानों की तारीख़ देखें तो मुसलमानों की तारीख़ में पिछले चौदह सौ साल पहले और तेरह सौ साल सोलह सौ साल पहले, तेरह सौ साल पहले, जब से रहे इब्तदाई ज़माने से मुसलमानों के जो तबीब होते थे उनकी स्पेशलिटीज़ होती थी। ये जर्राह अलहदा होते थे, तबीब अलहदा होते थे, कहाल अलहदा होते थे जो आँखों का इलाज करते थे, जो औज़ाम के माहिर अलहदा होते थे, निसा के अलहदा होते थे, नफ्सियात के अलहदा होते थे। और उसके बाद अब मज़ीद तरक्की हुई है, तो ये कैसे मुमकिन है कि हर डॉक्टर हर चीज़ को जानता हो? नतीजा ये निकलता है कि ऐसी ऐसी गलत दवाइयाँ और आम सी बीमारी ख़राब हो चुकी होती है जब स्पेशलिस्ट पहुँचता है। इसलिए बेहतर ये है कि जब आपको पता चल गया है या कम से कम कोई जनरल प्रैक्टिशनर बता देता है तो उसके बाद लाजमी किसी स्पेशलिस्ट के पास जाएँ और जितनी जल्दी जा सकें ताकि वो बीमारी बिगड़ने से बच जाए और बर वक्त पकड़ने के बाद उसका सही इलाज हो सके। देखिए जी, हमारे आँखों के हवाले से इस वक्त जो है सफ़ेद मोतिया है और बहुत कामन है। दूसरा, इस वक्त जो हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा है वो ऐनक लगने का मसला है और बच्चों में जो बहुत ज़्यादा इस वक्त रुझान बन गया है ये कंप्यूटर इस्तेमाल करने का, मोबाइल इस्तेमाल करने का, इस तरह की चीज़ें, इसके नतीजे में और बहुत ज़्यादा बच्चे जो है ऐनक के माजूरी में मुब्तला हो रहे हैं। और इसी तरीके से गलत तरीके से गलत टेक्नोलॉजी से हिफ्ज़ करना बेशुमार लोगों को उस वजह से ऐनक लग रही है। इसके अलावा जो बहुत से बच्चों में भेंगापन का मसला बन रहा है वो भी बेहतियाती की वजह से अगर वक्त पे हम इलाज करें तो हो सकता है। इसी तरीके से हमारे आजकल जो है एक बड़ी अच्छी चीज़ है वो मल्टीफोकल लेंसेज के हिसाब से, लेज़र के ज़रिए ऐनक उतारने की टेक्नोलॉजी के हिसाब से, तो वो चीज़ बहुत ज़्यादा है। उसके लोगों को एहसास दिलाने की ज़रूरत है कि आप जाँच करा सकते हैं। फिर एक बड़ी अहम बीमारी जो इस वक्त हमारे यहाँ लोगों को बहुत नुकसान पहुँचा रही है वो शुगर है।
डायबिटीज़ डायबिटीज़ की वजह से आँखों के पर्दे ख़राब होते हैं और काला मोतिया काला मोतिया की वजह से आँखों का ऐसा नुकसान हो जाता है कि जो रिकवरेबल नहीं होता। लेकिन अगर वक्त पे शुगर का इलाज हो जाए और वक्त पे काला मोतिया तशख़ीस हो जाए, इलाज हो जाए तो नबीनापन आता ही नहीं है, यानी प्रिवेंटेबल है। लेकिन जब एक दफ़ा आ जाता है तो फिर इलाज नहीं होता। तो ये एक बड़ी अहम चीज़ है जो हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा कामन है। इस तरीके से जो आप देखें, जब पर्दा ख़राब हो जाता है आँख का तो उसके बाद उसको बर वक्त इलाज कराना, ये भी अब तो बहुत अच्छी सहूलियात मिल गई हैं, लोग इसकी तरफ रुझान नहीं है, तो इसलिए ये ज़्यादा अहम मसले मेरे ख्याल में इस वक्त पाए जाते हैं, इनका इलाज करने की ज़रूरत है। देखिए, इस वक्त अगर हम इस जदीद ज़राए की तरफ की बात करें तो हकीकत ये है कि इसका, जैसे मैंने अपनी गुफ्तगू में कभी कह रहा था, पहले भी कहता था हूँ कि हेल्थ एजुकेशन की बड़ी सी ज़रूरत है। हेल्थ एजुकेशन एक ऐसी चीज़ है कि जो आज के डिजिटल जो ज़राए आए हैं, ये मुख्तलिफ़ किस्म के सोशल मीडिया के और वेबसाइट्स के अवेलेबिलिटी और ई बुक्स की अवेलेबिलिटी, अब इतना आसान हो गया है लोगों को पढ़ाना और लोगों को पढ़ना, बीमारियों के बारे में मालूमात लेना और बहुत सारी बीमारियों के हवाले से हिफाजत करना और सही तरीके से इलाज करना मेरे ख़्याल में। और इसी तरीके से इलाज के अंदर अब उतनी मोहताजी नहीं नहीं रही कि बहुत ज़्यादा डॉक्टर के पास आना जाना हो। बहुत दफ़ा ऐसे होता है कि आप अपने ईमेल से, अपने व्हाट्सएप से, अपने फेसबुक से बहुत सारी विज़िट से बच सकते हैं हेल्थ एजुकेशन के अलावा। और आजकल तो हमारे यहाँ उस तरीके से नहीं शुरू हो सका, लेकिन टेली मेडिसिन के तौर पे एक बड़ा अच्छा ज़रिया आ गया है कि आप बड़े बड़े हाई लेवल के जो डॉक्टर्स हैं उनसे फ़ायदा उठा सकते हैं छोटे छोटे शहरों में बैठ के। तो ये से डिजिटल जो है इसको मैं तो समझता हूँ आज की बहुत ज़रूरत है, इसको बहुत ही ज़्यादा इस पर तवज्जो देने की ज़रूरत है, डॉक्टर्स को भी, मरीज़ों को भी। जी, डिजिटल हेल्थ बहुत शानदार ज़रिया है, लेकिन अभी पाकिस्तान में इसको बहुत ज़्यादा इवाल्व होने की ज़रूरत है कि वो इतना तरक्की नहीं किया कर सका कि उसके ऊपर हम बहुत ज़्यादा इन्हिसार कर सकें, लेकिन एक वक्त आएगा कि ये बहुत ज़्यादा इनकलाबी साबित होगा इंशाअल्लाह।